हेलो स्टूडेंट्स, Bhagalpur ITI के यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज का ये वीडियो scholarship से रिलेटेड है, तो आप लोग ध्यान से इस वीडियो को देखेंगे, पूरा देखेंगे और अपने दोस्तों के बीच शेयर करेंगे। जिन्होंने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है वो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, आपको बहुत तरह का नोटिफिकेशन मिलते रहेगा। ओके, तो चलिए सबसे पहले मैं बता दूं कि ये वीडियो जो है scholarship से रिलेटेड है। scholarship किस किनके लिए है ये? तो ओबीसी स्टूडेंट, जो बिहार के स्टूडेंट्स हैं, ओबीसी, ओबीसी में जो भी BC और EBC दोनों, BC EBC दोनों के लिए है ये, क्योंकि कोई BC होते हैं कोई EBC, यानी कि BC वन और BC टू दोनों के लिए है। ओके, तो इसके पहले एस सी एस टी और माइनॉरिटी के लिए जो है scholarship निकला हुआ था। बहुत दिन से जो है ओबीसी स्टूडेंट्स परेशान हो रहे थे कि अभी तक हम लोग का नहीं निकला scholarship, तो उनके लिए भी scholarship का निकल चुका है फॉर्म। तो आप लोग ऑनलाइन कैसे भरेंगे, क्या-क्या इसमें लगेगा और कैसे कैसे इसका प्रोसेस है, सारा जानकारी आपको इस वीडियो में मिलेगा। तो सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं कि आप जो सबसे पहले scholarship का फिल करेंगे तो वो कौन से वेबसाइट पे करेंगे, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसका वेबसाइट भी कुछ कुछ चेंज हो गया है। तो आपको यहाँ पे मैं वेबसाइट दिखा देता हूँ। ये है आपका website P M S online dot B I H dot N I C dot in. इस वेबसाइट पर जा कर के ही आपको फिल करना है, अदर कोई वेबसाइट पर नहीं जाना है। P M S online dot B I H dot N I C dot in पर ही आपको जा कर के scholarship का फॉर्म फिल करना है। तो जैसे ही आप इस पर जाएंगे तो आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस खुलता हुआ दिखाई देगा। ओके, आपको वहाँ पर इस तरह टाइप का इंटरफेस दिखेगा कि post matric scholarship, post matric scholarship है क्योंकि आप लोग मैट्रिक के बाद का scholarship भर रहे हैं जो मैट्रिक पास हो चुके हैं। तो post matric scholarship में आप लोग कहाँ पर देखेंगे कि यहाँ पर आप देख रहे हैं कि आपको ऊपर में ही दिखेगा मुख्यमंत्री पिछ-, पिछड़ा वर्ग एवं अत्यंत पिछड़ा वर्ग BC EBC प्रवेशिकोत्तर छात्रवृत्ति योजना 2022-23 के लिए आवेदन करें। इस तरह से आपको यहाँ पर दिखेगा। तो आप जैसे ही इसको देखेंगे सबसे फर्स्ट वाला, आप वहाँ पर इसको क्लिक कर देंगे। BC EBC का है ये, इस पर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे आपको तुरंत जो है इस टाइप का इंटरफेस आपको दिखाई देगा, इस टाइप का आपको वेबसाइट पर दिखेगा। ओके, जैसे ही आप यहाँ देखेंगे तो थोड़ा आप नीचे आ जाएंगे और नीचे आने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ लिखा हुआ है मुख्यमंत्री पिछड़ा वर्ग एवं अत्यंत पिछड़ा वर्ग BC EBC प्रवेशिकोत्तर 2023 आवेदन के लिए यहाँ क्लिक करें। इस पर, इस पर आप क्लिक कर देंगे। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे आपको यहाँ पर फॉर्म फिलअप का डिटेल आपको दिखने लगेगा, सारा चीज़ आपको दिखने लगेगा। तो जैसे ही कोई स्टूडेंट नए हैं scholarship भरना चाह रहे हैं अभी, तो उनको सबसे पहले रजिस्ट्रेशन करना होगा, न्यू स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन। तो यहाँ पर आप क्या करेंगे, न्यू स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करेंगे। क्लिक करेंगे तभी आपका वहाँ पर डिटेल खुलेगा। ऑलरेडी वगैरह पर नहीं जाएंगे, वो होता है कि आप अधूरा अधूरा भरे हुए हैं तब ऑलरेडी पर जाएंगे। न्यू है तो न्यू स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करेंगे। ओके, न्यू स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन पर जैसे ही क्लिक करेंगे आप लोग, वहाँ पर आपको इस तरह से दिखेगा। आप ये ध्यान दें कि आप कैसे कैसे फिल करेंगे। ये तो था आपका यहाँ तक का स्टेप। अब आपको ये ध्यान देना है कि आप जैसे ही वो क्लिक करेंगे तो आपको ये इस तरह का दिखेगा कि कुछ लिखा हुआ कि आप ये आवेदन का आधार संख्या, ये ये जाति प्रमाण, निवास प्रमाण, ये सब ये सब। साथ में आपको ये बताया जाए कि ये चेक बॉक्स को आप लोग क्लिक करें, यानी कि टिक करना है। जैसे ही चेक बॉक्स को क्लिक करेंगे और यहाँ पर कंटिन्यू करेंगे आप, जैसे ही कंटिन्यू करेंगे, कंटिन्यू करने के बाद आपको फॉर्म फिलअप का इस तरह से एक नोटिफिकेशन आ जाएगा कि आपको ये सब जो है जानकारी रखना पड़ेगा, आपको ये सब जानकारी देना पड़ेगा। जानकारी में आवेदक का आधार संख्या, जाति प्रमाण पत्र, निवास प्रमाण पत्र, आय प्रमाण पत्र, बैंक खाता, ये सब आपको वहाँ पर रखना पड़ेगा। अकाउंट आपका स्वयं का होना चाहिए, किसी के अदर का नहीं होना चाहिए, जैसे कि किसी के पापा का, माँ का, भाई का, बहन का, या किसी के साथ नाम वाला नहीं होना चाहिए। आपका अपना खुद का बैंक अकाउंट होना चाहिए। जैसे ही आप यहाँ पर ओके करेंगे, ओके करेंगे, आपका फॉर्म फिलअप का आ जाएगा और ये इस तरह से डिटेल भरने के लिए आपको दिखेगा। ठीक है, ये हो गया मेरा प्रोसेस कि हम लोग फिल करेंगे कैसे। ठीक है, अब बात है कि फिल करने से पहले आपको कुछ बातों का ध्यान रखना है और कुछ डॉक्यूमेंट्स आपको वहाँ पर रखना होगा, तभी आप फॉर्म को फिलअप कर पाएंगे। क्या क्या, चलिए अब हम लोग उस पर डिस्कशन कर लेते हैं। सबसे पहले आप जो है अप्लाई करने से पहले क्या क्या करेंगे वो मैं बता देता हूँ। सबसे पहला चीज़ तो आप लोग ध्यान रखेंगे कि आप अपना आधार कार्ड जो है पास में रखेंगे, अपना एक फ़ोटो रखेंगे, ईमेल आईडी, मोबाइल नंबर, ये एकदम कंपलसरी है। ओके, साथ ही साथ आपको जाति आवासीय आय प्रमाण पत्र होना बहुत ज़रूरी है। जाति आवासीय और आय प्रमाण पत्र होना बहुत ज़रूरी है और बैंक अकाउंट, अभी तो मैं बता ही रहा था कि बैंक अकाउंट भी होना ज़रूरी है। तो जाति आवासीय आय का प्रमाण पत्र एकदम होना ही होना है सबको, और वो भी करेंट बना हुआ, एक साल से पुराना नहीं चलेगा, एक साल के अंदर का ही इसमें लिखा हुआ है। साथ ही साथ एक चीज़ और मैं बता देता हूँ कि आप जो जाति आवासीय आय बनाएंगे वो ध्यान में ये रखेंगे कि आप अगर BC हैं, ओके, यानी कि BC टू इसी को कहते हैं, तो तीन लाख से अधिक का इनकम उसका नहीं होना चाहिए। चाहे वो EBC भी है तो उसका भी तीन लाख से अधिक का इनकम नहीं होना चाहिए। तो यानी कि इनकम सर्टिफिकेट आपका तीन लाख से कम का होगा। तो इनकम सर्टिफिकेट आप लोग ध्यान में रखते हुए बनवा लेंगे करेंट का, जिनके पास बना हुआ है बहुत अच्छा है, एक साल के अंदर का। आगे अब आप जैसे कि मैट्रिक का मार्कशीट आप रखेंगे, ओके, जाति आवासीय प्रमाण पत्र, आधार कार्ड, फोटो, ये सब सब रखेंगे आप लोग, ये ध्यान रखेंगे। आपको यहाँ पर मैं दिखा दे रहा हूँ कि आपको क्या-क्या यहाँ पर डॉक्यूमेंट अपलोड करना होगा, आपको अपलोड भी करना होगा। क्या-क्या अपलोड करना है, आधार कार्ड रख के, रेसिडेंस सर्टिफिकेट मतलब आवासीय, कास्ट सर्टिफिकेट, जाति पर इनकम, अगर कोई विकलांग है तो वो विकलांग का अपना सर्टिफिकेट भी देंगे। अब देखिए आपको एक चीज़ और करना क्या है, आपको इसके साथ ही फी रिसिप्ट फ्रॉम इंस्टीट्यूशन और एक बोनाफाइड सर्टिफिकेट, ये दोनों भी देना है। फी रिसिप्ट और बोनाफाइड सर्टिफिकेट, तो ये आप कहाँ से लाएंगे और कैसे बनवाएंगे, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो क्या करेंगे आप लोग कि यहाँ पर बगल में व्यू लिखा हुआ है फी रिसिप्ट का, फी रिसिप्ट के बगल में जो व्यू लिखा हुआ है उस पर क्लिक करेंगे। उसी तरह बोनाफाइड सर्टिफिकेट के बगल में जो व्यू लिखा हुआ है उस पर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपको उसका फॉर्मेट मिलेगा। जैसे कि मैं मान लेता हूँ कि अभी जैसे ही मैं फी रिसिप्ट पर क्लिक किया तो ये इस तरह का फॉर्मेट हमको दिखा रहा है। ये फॉर्मेट आपको जैसे ही क्लिक करेंगे व्यू पर तो दिखेगा। तो ये फॉर्मेट आप निकाल लेंगे। फॉर्मेट निकालने के बाद आप उस पर अपने हाथ से, पेन से, ब्लैक ब्लू से, किसी से भी name and address of the institute, जिस आप इंस्टीट्यूट में पढ़ते हैं, कॉलेज का नाम, स्टूडेंट का नाम, फादर का नाम, एडमिशन नंबर आपकी रसीद पर होगा, कोर्स, सेशन, इतना चीज़ भर करके आप अपने संस्थान में आएंगे। अगर किन्हीं को दिक्कत होगा, अगर वो नहीं भर पा रहे हैं, फिर भी आप ये ब्लैंक लेकर के आएंगे, आपको यहाँ पर बता दिया जाएगा फिल करने। उसके बाद आपको यहाँ से सिग्नेचर, मुहर और ये फी का डिटेल लिख करके दे दिया जाएगा। ओके, तो ये आपका हो गया फी रिसिप्ट के बारे में। उसी तरह आपको बोनाफाइड सर्टिफिकेट, बोनाफाइड सर्टिफिकेट के बगल में था व्यू, व्यू पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे आपको ये बोनाफाइड सर्टिफिकेट वहाँ पर दिख जाएगा डाउनलोड। ये डाउनलोड करके प्रिंट करा लेंगे। प्रिंट कराने के बाद आप यहाँ लेते आएंगे, वहाँ पर आपका नाम, रोल नंबर, किस ईयर के हैं, कौन सा ट्रेड है या कोर्स है वो, कौन सा कॉलेज है, वो लिख करके आपको सिग्नेचर मोहर करके दे दिया जाएगा। और ये भी अपलोड होगा, फी रिसिप्ट भी अपलोड होगा, बोनाफाइड सर्टिफिकेट भी अपलोड होगा यही फॉर्मेट में। जिस तरह से जाति आवासीय आय प्रमाण पत्र होता है अपलोड, उसी तरह से बोनाफाइड सर्टिफिकेट और फी रिसिप्ट भी अपलोड होगा। तो आप ये लाना नहीं भूलेंगे, आप वेबसाइट पर जा कर के डाउनलोड करके प्रिंट कर लेंगे। ये आपको संस्थान तभी साइन करके देगा। ओके, ये आपकी जिम्मेदारी है, ये ध्यान से। इतना करने के बाद ही आप फॉर्म फिलअप करने बैठेंगे, नहीं तो आपको दिक्कत होगा, क्योंकि वहाँ पर आपका टाइम भी चलते रहेगा और साथ ही साथ सर्वर सबको पता है कि बहुत ही डाउन हो जाता है। तो ध्यान रखेंगे कि जितना जल्दी हो सके, लास्ट डेट का वेट नहीं करेंगे कब तक है कब तक है, आप लोग अभी से अपना प्रोसेस करेंगे। ओके, तो सभी कोई स्टूडेंट ध्यान रखेंगे जो BC EBC से हैं, वो अगर scholarship भरना चाह रहे हैं तो ये सब डॉक्यूमेंट आप अपना बनवा लें। जिनका बना हुआ है बहुत अच्छा है, वो जो है अपना फॉर्म फिलअप P M S online dot B I H dot N I C dot in पर जा कर के भर लें। अपने से भी भर सकते हैं, किसी कैफ़े में भी जा कर के भर सकते हैं। आप लोग भर लें, संस्थान भी आपको सहयोग करेगी। संस्थान में आकर के आप अपना बोनाफाइड और फी रिसिप्ट भी बनवा लेंगे। ओके, अगर किसी तरह का दिक्कत है तो आप संस्थान आइए, संस्थान में आप पूछ सकते हैं। ओके, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आप लोग को वीडियो अच्छा लगा है तो ज़रूर लाइक करेंगे, दोस्तों को बताएं, शेयर करें, और जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें। इस तरह का आपको इन्फॉर्मेशन फिर मिलते रहेगा। फिर चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Okay, thank you.